Welcome guys, binary tube Prayagraj में मैं आशीष मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, हम लोग O level के M two R five web designing and publishing paper का H T M L portion अभी देख रहे हैं। हम लोगों ने कुछ टैग देखा था, हम लोगों ने लास्ट वीडियो में फॉन्ट टैग तक कवर किया था। आज हम लोग उसी क्लास को आगे कंटिन्यू करेंगे और सबसे पहले हम लोग थियरी पार्ट में चलते हैं। तो पहले हमें अपने फाइल को ओपन कर लेता हूं ताकि आप लोगों को दिख जाए। पहले हम लोग थियरी समझते हैं, उसके बाद हम लोग प्रैक्टिकली करके भी देखेंगे। चलिए गाइस, फ्रेंड्स, ये सारे नोट्स, सारे टैग, सारी चीज़ें हम आपको नोट्स के तौर पे प्रोवाइड कर देंगे और आप लोग इसको आसानी से पढ़ सकते हो। फ़िलहाल यहाँ हम आपको समझाने की कोशिश करेंगे। चलिए गाइस, हम लोगों ने लास्ट वीडियो में फॉन्ट टैग तक कवर किया था। अब टैग को थोड़ा सा ब्रेक करके हम कुछ एट्रीब्यूट्स देखेंगे कि एट्रीब्यूट्स क्या होते हैं। ठीक, एट्रीब्यूट जैसा आप समझते हो गुण ना, प्रॉपर्टी जिसको आप बोलते हो। इसी तरह हमारे टैग के हर टैग के एट्रीब्यूट्स होते हैं। इन एट्रीब्यूट्स को जो सी एस एस थ्री आया है, पहले हर टैग में एट्रीब्यूट लगाने पड़ते थे। सी एस एस का मेन उद्देश्य यही था कि इन एट्रीब्यूट्स को हर टैग में ना लगाया जाए, बल्कि एक बार अगर हम सी एस एस के थ्रू उसको डिफाइन कर दें तो वो सारे टैग पे अप्लाई हो जाए, मतलब उससे रिलेटेड। जैसे आप एच आर टैग लगा रहे हो या मान लीजिए बॉडी टैग है, तो बॉडी टैग आप जितने पेज आप बनाओगे, बॉडी लगाओगे, उसके एट्रीब्यूट दोगे, बैकग्राउंड दोगे, बैकग्राउंड कलर दोगे, टेक्स्ट का कलर दोगे, ये लिंक का कलर दे सकते हो। तो ये सारी चीज़ें आप हर पेज के बॉडी टैग, जहाँ जहाँ आप बॉडी टैग ओपन करोगे, जितने पेज में आप बॉडी टैग ओपन करोगे वहाँ वहाँ आपको एट्रीब्यूट देने होंगे। लेकिन सी एस एस क्या करता है कि उन्हीं एट्रीब्यूट को अगर हमने एक बार उसको सी एस एस में उसके बैकग्राउंड को हमने डिफाइन कर दिया, कलर को डिफाइन कर दिया, टेक्स्ट के कलर को डिफाइन कर दिया, तो जब तक हम चेंज नहीं करेंगे तो जितने पेज, मल्टीपल पेज अगर हम बनाते हैं तो वो सारे एट्रीब्यूट हमें कहाँ मल्टीपल पेज पे दिखे, जितने पेज रहेंगे उतने पेज पे आपको दिखे। तो एट्रीब्यूट्स के बारे में हम लोग देखते हैं। तो सबसे पहले जो एट्रीब्यूट देखते हैं वो एट्रीब्यूट है आपका बॉडी का एट्रीब्यूट।
ठीक। अब गाइस बॉडी का एट्रीब्यूट है तो वो लिखा कहाँ जाएगा? गाइस मेरी बात ध्यान में रखिएगा, जिस टैग का जो एट्रीब्यूट होता है, फ्रेंड्स गाइस यहीं पे गलतियां करते हैं जो सीखते हैं वो करते क्या है, कभी कभी एट्रीब्यूट को टैग के बाहर लिख देते हैं, जो कि रॉन्ग है, कभी आपका रन नहीं करेगा। तो जो टैग जिसका जो एट्रीब्यूट हो जिस टैग का, उसी टैग के अंदर, जैसे बॉडी हमने ओपन किया, अब बॉडी का एक एट्रीब्यूट है बैकग्राउंड कलर, जिसको हम लिखते हैं बीजी कलर। यहाँ पे थोड़ा सा इंग्लिश ध्यान में रखिएगा, कलर की spelling C O L O R आपको लिखना हो, ठीक। तो C O L O R लिखेंगे, क्योंकि ये यू एस लैंग्वेज हम लोग सेट करते हैं और यू एस लैंग्वेज में आपका सी ओ एल ओ आर होता है। ओके गाइस, तो हम लोग बात करते हैं कि एट्रीब्यूट को लिखे कैसे। तो हर एट्रीब्यूट अपने साथ वैल्यू लेके आता है। क्या लेके आता है? वैल्यू लेके आता है। जैसे ये क्या है, B G colour, B G colour attribute name है, बैकग्राउंड कलर क्या है, एक एट्रीब्यूट नेम है। और ये ये इक्वल टू लगाया, अब इक्वल टू के बाद डबल इन्वर्टेड कामा में हमें वैल्यू देना होता है। अब वैल्यू हम क्या देंगे इसकी बात हम लोग अभी करते हैं। तो अगर हमें वैल्यू देना है तो बैकग्राउंड का कलर देना है, तो या तो कलर नेम लिखेंगे, ध्यान में रखिएगा कलर नेम लिखेंगे, जैसे रेड ग्रीन ब्लू, ये कलर मत लिख देना, कलर आप लिख दोगे तो रन नहीं करेगा, बल्कि यहाँ कलर की जगह आप क्या दोगे, red green blue yellow pink, जो भी आपको कलर आता है, sky blue, light green, dark green, जो भी आपको कलर नेम पता है वो आप डाल दो। या कलर कोड इस्तेमाल करते हैं, कलर कोड हेक्स कलर होता है, हेक्साडेसिमल कोड होते हैं, हैज लगा के बनाए जाते हैं कुछ नंबर्स के द्वारा, तो उनको हम इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, आप नेट पे भी डालोगे कलर कोड तो बहुत सारे कलर के कोड होते हैं, और जनरली आप बना दोगे तो कोई ना कोई ऑटोमेटिक कलर ले लेगा। हम लोग अभी प्रैक्टिकल पार्ट में देखेंगे। तो बैकग्राउंड कलर जो भी होता है वो क्या होता है, set the colour of background in hexadecimal code. Hexadecimal code में वो क्या कर देगा, कलर कर देगा।
ठीक गाइस, अब अगला है बैकग्राउंड। बॉडी का अगला जो एट्रीब्यूट है उसको बोलते हैं बैकग्राउंड। बैकग्राउंड क्या होता है? Set the image on web page. Web page के बैकग्राउंड में इमेज सेट करना है तो हम किसका इस्तेमाल करेंगे? बैकग्राउंड। आपको एट्रीब्यूट नेम लिखना है बैकग्राउंड, वैल्यू में क्या देंगे? File name. File name मतलब यू आर एल, उस इमेज की लोकेशन, उस इमेज का path with extension dot J P G, dot P N G, जो भी आपका फाइल का होगा, जो भी आप पिक्चर सेट करना चाहते हो उस इमेज को आप क्या कर सकते हो, लगा सकते हो। उस फाइल का आपका एक्सटेंशन देना होगा। ठीक, अब गाइस एक बात और ध्यान रखिए कि we can write multiple attribute in a tag. एक ही टैग में हम मल्टीपल एट्रीब्यूट कर सकते हैं। ठीक, अब आपके दिमाग में आया होगा कि सर बोल रहे हैं तो बीजी कलर भी लगा दें और बैकग्राउंड भी लगा दें, दोनों रन करेगा। गाइस यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि बैकग्राउंड को अगर आपने कलर दे दिया तो वो कलर ले लिया, अगर आपने इमेज दे दिया तो इमेज लगा देगा, तो आपका एक एट्रीब्यूट क्या होगा, छिप जाएगा। तो दो में से कोई एक ही एट्रीब्यूट आप यूज करेंगे, चाहे आप बीजी कलर यूज करेंगे या तो बैकग्राउंड आप यूज करेंगे। अगला जो है टेक्स्ट, तो इसकी बात कर रहे हैं गाइस। जैसे आपने अभी बीजी कलर लगाया, उसके बाद आप टेक्स्ट इक्वल टू ये वैल्यू भी डाल देंगे तो भी काम करेगा। आपको अलग अलग नहीं लिखना है, हमने केवल ये सिंटैक्स के तौर पे लिखा हुआ है, आपको अलग अलग नहीं बल्कि साथ में ही करना हो। तो ये क्या करता है, ये किसी टेक्स्ट को जो हम बॉडी के अंदर टेक्स्ट लिखेंगे उसके कलर को क्या करता है, कन्वर्ट कर देता है। सेम प्रोसीजर है, आपको लिखना होगा text, text equal to colour name या कलर कोड। ठीक गाइज, अगला है लिंक। अगर बॉडी में जो हमारे स्पेसिफाइड लिंक हैं, जो हम लिंक बनाए हैं, लिंक मतलब जिस पे क्लिक करें और दूसरे पेज पे चला जाए। ठीक, आगे हम बढ़ाएंगे लिंक क्या होता है। तो लिंक अगर हमने बनाया हुआ है तो उस लिंक के कलर को अगर हम यहाँ से मैनेज करना चाहते हैं तो लिंक इक्वल टू क्या देंगे, कलर नेम या colour code, red green blue जो भी कलर नेम या कोड। अ लिंक और we link ये सब उसी तरह है जैसे आपका लिंक काम करता है। एक अनविजिटेड लिंक के लिए होता है, एक क्लिक करने के बाद जो क्लिक करेंगे तो उसका कलर चेंज हो जाएगा। ठीक है, तो गाइस ये थे आपके बॉडी एट्रीब्यूट। ठीक, अब बॉडी एट्रीब्यूट का आगे का हम लोग चलते हैं फॉन्ट एट्रीब्यूट। फॉन्ट एट्रीब्यूट क्या होता है गाइस? जो हमने अभी फॉन्ट टैग पढ़ाया था आपको लास्ट में कि किसी का अभी हमें फॉन्ट चेंज करना है तो हम फॉन्ट को चेंज कर सकते हैं। ठीक, तो फॉन्ट टैग के अंदर ही हमें यूज़ करना है। पहली चीज़ हम उसको दे सकते हैं साइज़। ठीक, साइज इसकी मैक्सिमम जो होती है वो सेवन होती है, मिनिमम जो होती है वन होती है। आप प्लस सेवन तक ले जा सकते हैं, मतलब सेवन तक। स्मॉलेस्ट आपका वन होता है और लार्जेस्ट आपका सेवन होता है। ठीक, अगला है फॉन्ट फेस। फेस गाइज हमने लास्ट वीडियो में फॉन्ट का फेस चेंज किया था, नोटपैड से एक फॉन्ट चेंज कॉपी किया था उसके उसको फॉन्ट नेम को, और उसको हमने अपने फॉन्ट को चेंज किया था। हम लोग आज भी देख लेंगे। ठीक है, तो अगर हमें चेंज करना है तो फेस लिखेंगे, फेस इक्वल टू फेस का नाम देंगे। अगला है कलर। फॉन्ट का कलर अगर हमें चेंज करना है वो भी हम क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। ठीक, अब आपको colour equal to colour name या कलर कोड देना होता है। ठीक गाइस, अब हम चलते हैं एच आर एट्रीब्यूट। हमने एक हॉरिजॉन्टल लाइन बनाया था ना, एच आर के भी एट्रीब्यूट होते हैं। सबसे पहली चीज एच आर का जो एट्रीब्यूट है वो है अलाइन। अलाइन क्या होता है, इसको अलाइनमेंट सेट करना। जो हमारा एच आर हॉरिजॉन्टल लाइन है उसके अलाइनमेंट को सेट कर सकते हैं। तो अलाइनमेंट सेट करने के तीन ही आपने पढ़ा होगा, लेफ्ट, राइट और सेंटर। हम बीच से रख सकते हैं, लेफ्ट से रख सकते हैं और राइट से रख सकते हैं। एच आर का कलर, अगर हमें उस हॉरिजॉन्टल लाइन का कोई कलर देना है तो कलर नेम या कलर कोड को लिखेंगे। वैल्यू आपको मैंने बताया ना कैसे यूज करना है। कलर लिखेंगे, कलर इक्वल टू आप क्या लिखेंगे, डबल इन्वर्टेड कामा में कलर नेम या कलर कोड। इसी तरह अलाइनमेंट है तो अलाइन लिखेंगे, अलाइन इक्वल टू आगे आपको डबल इन्वर्टेड कामा में लेफ्ट, राइट या सेंटर। हम आपको प्रैक्टिकली करके दिखाएं। ठीक है, तो ये क्या करता है, कलर आपका चेंज करता है उस हॉरिजॉन्टल लाइन का। साइज, साइज गाइज होता है, साइज को हम पिक्सल में देते हैं या तो परसेंटेज में देते हैं। अगर हमने कहा फिफ्टी परसेंट तो हमारे जो हमारा एच आर होगा वो केवल फिफ्टी परसेंट शो होगा। अगर हमने सिक्सटी परसेंट कहा तो सिक्सटी परसेंट, या हम पिक्सल में देंगे तो भी हमारा काम चलेगा। ठीक, अब आगे बात करते हैं विड्थ की।
गाइज इसको भी आपको वैसे ही लिखना है, size इसको equal to double inverted comma में आप पिक्सल दे सकते हैं, एक सौ पचास पिक्सल, दो सौ पिक्सल, ढाई सौ पिक्सल, तीन सौ पिक्सल या परसेंटेज। आप हंड्रेड परसेंट कर दोगे तो पूरा का पूरा। अगर आप साइज विड्थ नहीं देते हो तो ऑटोमेटिक वो हंड्रेड परसेंट पे लेगा। ठीक, इसी तरह विड्थ है, जो काम साइज का है वही काम विड्थ का है। साइज क्या करेगा, उसकी साइज को बढ़ाएगा, विड्थ उसकी चौड़ाई को। ठीक, अब ये भी आपको पिक्सल में देना है या तो परसेंटेज में देना है। ठीक है, अगला है पैराग्राफ का attribute, P attribute, paragraph attribute. हमने पी टैग पढ़ा था ना, पैराग्राफ टैग। पैराग्राफ टैग में के एट्रीब्यूट में हम लोग क्या करते हैं, अलाइनमेंट सेट करते हैं। ठीक है गाइस, पैराग्राफ को भी आप कलर कर सकते हो, लेकिन अब यहाँ पे इसका कोई कलर नहीं होता, बल्कि इसको इसके लिए हमको क्या करना पड़ता है, स्टाइल करनी पड़ती है। ठीक है, तो फिलहाल पैराग्राफ के लिए जो एट्रीब्यूट है वो अलाइनमेंट है, बाकी हम स्टाइल लगा के उसको कलर कर सकते हैं। ठीक है, तो अलाइनमेंट के लिए हमें तीन चीज़ होती है, लेफ्ट, राइट और सेंटर। हम अपने पैराग्राफ को लेफ्ट कर सकते हैं, राइट कर सकते हैं या सेंटर कर सकते हैं। ओके गाइस, अगला टैग है। अब हम लोग एट्रीब्यूट साथ साथ ही पढ़ लेंगे। चलिए अगले टैग के लिए हम बात करते हैं। अगला जो टैग है वो है मार्की टैग। मार्की टैग क्या होता है? मार्की टैग आपका एक ऐसा टैग है जो आपके कंटेंट को मूव कराता है। क्या कराता है? मूव कराता है। अगर हमको कंटेंट को मूव कराना है तो वो कंटेंट हमारा मूव कैसे करेगा? जब हम मार्की टैग लगाएंगे। ठीक, आपको करना क्या है, मार्की लिखना है, मार्की के बाद जिस कंटेंट को मूव कराना है उस कंटेंट को लिखना है। ठीक, और मार्की को आपको क्या करना है, क्लोज करना है। अब मार्की के एट्रीब्यूट क्या है? मार्की का एट्रीब्यूट है विड्थ दे सकते हैं उसका, हम विड्थ भी दे सकते हैं उसकी, जैसे वैल्यू हमने दी दस या बीस परसेंट लिखी हुई है, आपको जो पसंद हो वो। इसी तरह आप हाइट दे सकते हो, उस मार्की की हाइट क्या होगी वो भी आप पिक्सल में या परसेंटेज में दे सकते हो। डायरेक्शन, डायरेक्शन दिशा, बाय डिफॉल्ट वो राइट से लेफ्ट की ओर भागेगा। अगर हम किसी कंटेंट को मूव कराएंगे तो वो कहाँ से भागेगा, राइट से लेफ्ट भागेगा। लेकिन उसके डायरेक्शन को हम मैनेज कर सकते हैं, हम लेफ्ट से लेफ्ट से चला सकते हैं, राइट से चला सकते हैं। ठीक है, अप से चला सकते हैं या डाउन से चला सकते हैं। तो डायरेक्शन को भी हम लोग क्या कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं। गाइस एक बात नोटिस करिएगा, ध्यान में जरूर रखिएगा, जितने भी एट्रीब्यूट हैं, एट्रीब्यूट नेम फिर इक्वल टू फिर इन्वर्टेड कामा में वैल्यू, ठीक। जैसे विड्थ लिखा है तो width equal to inverted comma में दस परसेंट बीस परसेंट जो भी आपको रखना है वो आप पे डिपेंड करता है। Height equal to double inverted comma के अंदर दस परसेंट बीस परसेंट आपकी मर्जी। डायरेक्शन इक्वल टू फिर डबल इन्वर्टेड कामा में लेफ्ट राइट अप डाउन जो भी आपको करना है आपकी मर्जी। इसी तरह बिहेवियर, अगला एट्रीब्यूट जो है वह है बिहेवियर। बिहेवियर क्या होता है कि हम अपने मार्की जो हमारा कंटेंट मूव कर रहा है उसको हम अल्टरनेट कर सकते हैं, मतलब स्क्रीन के उस पर बार बार वो चलता रहता है फिर छिप जाता है, हम उसको भी मैनेज कर सकते हैं, उसके बिहेवियर को भी कंट्रोल किया जा सकता है। जैसे वो स्लाइड करे या अल्टरनेट हो या स्क्रॉल करे, ठीक है। लूप, लूप क्या होता है कि वो मार्की कितनी बार मूव करेगा। अगर हम चाहें कि चार बार मूव करके फिर बंद हो जाए तो वो भी बंद हो जाएगा। अगर हम चाहें कि छः बार चल के बंद हो जाए तो भी बंद हो जाएगा, ठीक। तो ये सारी चीज़ हम किससे मैनेज करेंगे, लूप से। तो लूप एट्रीब्यूट हो गया। अगला एट्रीब्यूट जो है बीजी कलर। बीजी कलर क्या होता है, उस मार्की का जो कंटेंट मूव कर रहा है अगर हम उसके पीछे क्या बैकग्राउंड चेंज करना चाहते हैं वो भी हम क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या लिखना होगा, बीजी कलर। अब वैल्यू में हम क्या देंगे, कलर नेम या कलर कोड, ठीक गाइस। अगला जो टैग है उस टैग को हम लोग कोडर इस्तेमाल करता है, जो डेवलपर होता है वो इस्तेमाल करता है। ऐसा व्यक्ति, ताकि आपने जो वेबसाइट बनाई हुई है आपको उस गोज पोज में सही चीज़ें, जैसे आप पढ़ रहे हो कोई वेबसाइट आ गई, अगर आप अच्छे डेवलपर नहीं हो तो कमेंट यूज़ नहीं करेगा। तो अब आपने कहाँ हेडर स्टार्ट किया है, कहाँ फुटर स्टार्ट किया है, कौन सा बॉडी है, कौन सा फॉन्ट आपने लगाया, अगर आपने नहीं लिखा कमेंट तो दूसरा कोडर जब उसमें कुछ परिवर्तन करना चाहेगा तो उसको पढ़ना होगा, तो वो बड़ा बोरियत फील करेगा, यार ये किसने बनाया, हटाओ इसको, इससे अच्छा मैं बना दूं जितना मैं इसमें ढूंढूंगा। क्योंकि एक पेज बनाने के लिए कम से कम तीन सौ से चार सौ लाइनें लिखनी होगी। अब वो तीन सौ से चार सौ लाइनों में पढ़ पढ़ के अब ढूंढे कि हमें कौन सा कंटेंट चेंज करना है।
या कंट्रोल एफ करे तब वो चेंज करे, मतलब फाइंड करे तो चेंज करे। तो इसीलिए जो अच्छे डेवलपर होते हैं, जो डेवलप स्किल को जानते हैं वेब डिज़ाइनिंग के, वो हमेशा कमेंट को यूज़ करते हैं। तो कमेंट यूज़ करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ टैग बनाना है। टैग के बाद एक्सप्लेनेशन मार्क होता है, उसके बाद दो आपको डैश लगाने हैं, उसके बाद उस जिस कंटेंट को आपको करना है उस कंटेंट को उसके बीच में डाल दो, उसके बाद आप फिर दो डैश लगाओ और टैग को क्लोज, आपका कमेंट बन जाए। ठीक, जो कोड आपको रन नहीं कराना है उसको आप कमेंट बना सकते हो। जो डॉट लिखा है मैंने यहाँ पे गाइस, वो डॉट मतलब होता है कि इसको हम कंटेंट डालेंगे। ठीक है, अगला टैग जो है वो है image tag, I M G tag. Image tag क्या होता है गाइस, अगर हम अपने वेब पेज में इमेज लगाना चाहते हैं तो हम किसका इस्तेमाल करेंगे, I M G tag का, इमेज टैग का इस्तेमाल करेंगे। और इमेज टैग के थ्रू ही हम इमेज लगा सकते हैं। कोई फोटो लगानी है, जैसे हमारे वेबसाइट पे रहता है ना, डायरेक्टर मैसेज दिए, डायरेक्टर मैसेज हो गया, या ऑफिशियल साइट है तो उस फर्म के या आ, उस कंपनी के जो मेन होते हैं, चीफ होते हैं, उनकी फ़ोटो रहती, स्टाफ की फ़ोटो रहती। अगर आपको अपने वेबसाइट पे इमेज लगानी है तो आप क्या करोगे, आप यहाँ पे I M G tag लगाओ। अब आपको सिंटैक्स क्या है, I M G S R C आपको लिखना है। एस आर सी एक होता है सोर्स, सोर्स एट्रीब्यूट है। सोर्स मतलब होता है स्रोत, यानी वो इमेज कहाँ से लिया गया है। तो इमेज का यू आर एल देंगे, यू आर एल के बाद उसके एट्रीब्यूट अगर आपको लगाने हैं तो एट्रीब्यूट की लिस्ट। ठीक, तो ये आपका सिंगल टैग है, इसलिए हमने यहाँ पे ही इसको क्लोज कर रखा है। ठीक है, तो आपको क्या लिखना है, सिंपल टैग के अंदर इमेज, इमेज के बाद सोर्स, सोर्स में S R C, S R C में हम इमेज का यू आर एल देंगे। और अगर हमें एट्रीब्यूट देना है, जैसे हाइट देना है, विड्थ देना है, अल्ट देना है, ठीक, बॉर्डर देना है, जो भी आपको एट्रीब्यूट देना है वो एट्रीब्यूट यूज करेंगे। ठीक है, आगे चलते हैं, हम लोग देखते हैं इमेज एट्रीब्यूट। इमेज के एट्रीब्यूट क्या क्या है। इमेज का जो एट्रीब्यूट है एस आर सी हमने आपको बता दिया, यू आर एल होता है इमेज का। अगला है अल्ट। अल्ट मतलब अल्टरनेटिव टेक्स्ट। ऐसा जैसे कि अगर हम इमेज पे कर्सर ले जाएं, कोई उस फोटो के बारे में आ जाए, उसका नाम आ जाए, तो अल्ट लिखते हैं। अल्ट के अंदर हम क्या देते हैं, टेक्स्ट देते हैं। ठीक, अगली बात अलाइनमेंट। अगर हमको अलाइन करना है तो हमने यू आर एल दिया, अल्ट लिखा, फिर हमने क्या लिखा, अलाइन। अलाइन इक्वल टू हमने क्या दिया, डायरेक्शन। यहाँ पे देखो मैंने सबको एक साथ ही रख दिया है, ठीक। डायरेक्शन, अब डायरेक्शन में आपको लेफ्ट, राइट, सेंटर, टॉप या बॉटम, आपको जो ये बॉटम है गाइस, थोड़ा सा स्पेस हो गया है टाइप करते समय, ध्यान में रखिएगा ये बॉटम है। तो हमें पांच यहाँ पे alignment, left, right, centre, top या बॉटम। पेज के टॉप में रखना है तो यहाँ डायरेक्शन की जगह टॉप रख देंगे। अगर हमके बॉटम में रखना है तो बॉटम लिख देंगे। अगर हम इसको राइट में रखना है तो राइट लिखेंगे, लेफ्ट में रखना है तो लेफ्ट लिखेंगे, या सेंटर में रखना है तो सेंटर रखें, ठीक है। अब अगला जो एट्रीब्यूट है वो है बॉर्डर। अगर हम अपने इमेज में बॉर्डर लगाना चाहते हैं तो वहाँ पे हम क्या दे सकते हैं, बॉर्डर दे सकते हैं। बॉर्डर बॉर्डर को नंबर में देते हैं पिक्सल के, कितना मोटा बॉर्डर चाहिए, एक पिक्सल, दो पिक्सल, तीन पिक्सल, चार पिक्सल, पाँच पिक्सल। अब दस पिक्सल मत कर देना ना, बहुत मोटा बॉर्डर हो जाए। ये आप पे डिपेंड करता है कि आपको कैसा बॉर्डर चाहिए। अगला जो है वो है हाइट। हाइट एट्रीब्यूट क्या होता है गाइस? हाइट एट्रीब्यूट आपका इमेज की हाइट कितनी रखनी है, दो सौ पिक्सल रखनी है, ढाई सौ पिक्सल रखनी है, चार सौ पिक्सल रखनी है, तो हाइट और विड्थ, ठीक। उसको हम लोग क्या करते हैं, अगर इमेज की हाइट को सेट करना है तो हाइट एट्रीब्यूट, अगर विड्थ को सेट करना है तो विड्थ एट्रीब्यूट, और उसको पिक्सल में देंगे, ठीक। हॉरिजॉन्टल स्पेस, एच स्पेस, अगर हमें हॉरिजॉन्टल स्पेस देना है तो वो भी हम पिक्सल में देंगे। इसी तरह वर्टिकल स्पेस होता है, वर्टिकल स्पेस देना है तो भी हम किस में देंगे, पिक्सल में देंगे। हॉरिजॉन्टल स्पेस क्या है, ये हॉरिजॉन्टल मार्जिन होती है कि इमेज की हॉरिजॉन्टल मार्जिन जो हमारा स्क्रीन होता है उसकी मार्जिन से हम लोग कितनी दूरी पे रखना चाहते हैं, ठीक। अगर मैप करना है तो इसका एक और एट्रीब्यूट होता है यूज मैप, वहाँ पे मैप नेम दे, ठीक है। तो गाइस आज के लिए हम लोग इतना रखते हैं, नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट चीज़ें देखेंगे और साथ ही साथ टैग के एट्रीब्यूट भी देखेंगे। लेकिन इसके आगे चलने से पहले इसके प्रैक्टिकल पार्ट को आप लोग ज़रूर देखिएगा। और गाइज आप लोग एक होमवर्क की तरह आप बनाते रहें। अगर आपको कोई दिक्कत होती है तो हमारे कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट करें, पूछें। क्योंकि गाइज मैं एकदम बेस से पढ़ा रहा हूँ। अगर आप इंटरेस्टेड हैं, you are you want to become a web developer, then guys ये वीडियोस आपको बहुत हेल्पफुल रहेगी।
ये मेरी गारंटी है। आप लोग इसको ध्यानपूर्वक देखिए और जितना प्रैक्टिकल में आपको दिखाया जाए उतना कीजिए, खुद से कीजिए। अगर आपको कोई इसमें प्रॉब्लम होती है तो उसका स्क्रीनशॉट लेके आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पे या उस पर भेज सकते हैं, वहाँ से हम आपको बता सकते हैं कि आप पे यहाँ पे ये चीज़ें परिवर्तन करो, इस ढंग से हो जाए। ओके गाइस, तो thank you for watching binary tube Prayagraj.